हेलो एवरीवन, स्वागतम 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 आप सभी का। मेरा नाम ocean sharma है। अगर आप लोग मेरे इस चैनल पर आए हो तो आप लोगों का काफ़ी ज़्यादा स्वागत है। खैर, मैंने बोला था कि आज के दिन, दिन एक वीडियो डालूंगा एंड अभी पीएमसीओ खत्म होकर हटा था एंड, uh, उसके बाद जैसे मैं फ्री हुआ तो हाँ अभी मैं वो वीडियो बनाने वाला हूँ। एंड, uh, आपको याद होगा कुछ दिनों पहले ऑब्वियसली एक लाइव स्ट्रीम करी थी एंड उस लाइव स्ट्रीम के अंदर बहुत सारे लोगों के CAREER रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत सारे आए थे। जब हम लोग बात कर रहे थे, मैं वन ऑन वन कन्वर्सेशन कर रहा था लोगों से, तो बहुत सारे CAREER रिलेटेड क्वेश्चंस आए थे। And obviously was a good thing कि आप लोग अपने CAREER को लेकर के you know focused हो, जानते हो, देखते हो, परखते हो, समझते हो, ये जानना चाहते हो कि आज से आने वाले टाइम में क्या होगा एंड कैसे होगा। सो आज की वीडियो उसी चीज़ के ऊपर होने वाली है। तो अगर आप लोग नए आए हैं, पहली चीज़ तो देखिए इंपॉर्टेंट मैं ये चीज़ बोलूंगा कि आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, ये मुझे भी हेल्प करेगा। लाइक कर सकते हैं इस वीडियो को, ये चैनल के एल्गोरिथम को हेल्प करेगा। कमेंट कर सकते हो और मेरे को आप ये बताइए कमेंट सेक्शन में कि आप अभी क्या कर रहे हैं और आज से 5-10 साल बाद आप क्या करना चाहते हैं। उसका रीजन मैं इसके अंदर आपको बताऊंगा जरूर, बट ये चीज़ आप कमेंट जरूर करना। एंड मेरे सोशल्स पर आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं, उन चीज सब चीज़ों का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Now let's just you know actually begin with everything by explaining everything कि क्या है क्या नहीं। देखो, CAREER बनाते हुए सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको ये जानना है कि आपके चॉइसेस आपकी सारी डिफरेंसेस बना देते हैं। लाइक like, आपने आज क्या चॉइस करी है वो आपका कल डिजाइन करता है, आपने कल क्या चॉइस करी वो आपका परसों डिजाइन करता है। So by choosing every different step of life, it chooses everything जो आपको आज से आगे फ्यूचर एस्पेक्ट के अंदर कहीं ना कहीं शेप करेगा। सो वो शेप आउट करना करवाना खुद को इंपॉर्टेंट रहता है। सो CAREER आपकी चॉइसेस डिजाइन करता है, एक CAREER की अच्छी चॉइस आपका फ्यूचर डिजाइन करेगा। सो ये सबसे इंपॉर्टेंट है। आप आज क्या चॉइस लेते हो और उसको किस तरीके से मोल्ड करते हो। क्योंकि देखो, चूज करना कि मैंने मान लो कि आज मैंने नॉन मेडिकल के बारे में सोचा है, मैं नाइन्थ टेंथ क्लास का बच्चा हूँ, सोचा है कि इलेवंथ में जाकर के नॉन मेडिकल चूज करूंगा, ठीक है, आपने चूज कर लिया। उसके बाद उसकी पढ़ाई कैसे करोगे, कैसे प्रिपरेशंस करोगे, सो वो सब चीजें आपको उसी टाइम देखनी होती है। Internet is a good place अगर आप इसको सही तरीके से इस्तेमाल करना जानते हो। अदरवाइज बहुत सारे लोग you know और ही अलग चीजों से इस्तेमाल करते हैं। बट खैर, there is a thing, there is a, there is a good thing that you should have a list. एक लिस्ट बनाने को मैं आप लोगों को बोलूंगा। ये लिस्ट आप, आप लोग अपने पास रख सकते हैं, अपने नोट्स में, अपने कहीं पर भी आप लोग ये लिस्ट रख सकते हैं। इस लिस्ट को पूरी लाइफ टाइम अपने साथ रखिएगा। This list is about a goal of making 4 people proud. देखो, आपके घर वाले तो हैं, इस, इस लिस्ट को के अंदर उनको एक्सक्लूड किया जाएगा जस्ट फॉर वन थिंग, क्योंकि आप आज से आने वाले टाइम में कुछ भी बनोगे आपके घर वाले प्राउड फील करेंगे। सबसे पहली चीज, घर वालों, भाई बहन, दोस्तों वगैरह, लाइक, लाइक घर वालों भाई बहन को हटा दीजिए आप, बट कोई 4 ऐसे लोग चूज कीजिए घर वालों के अलावा। वो एक अच्छा टीचर हो सकता है, एक अच्छा गाइडेंस वाला पर्सन हो सकता है, कुछ भी, कोई ऐसे 4 नाम जिनको आप आज से आगे आने वाले टाइम में प्राउड फील करवाना चाहते हैं, apart from your family, like the, the blood relation और समथिंग।
अपार्ट फ्रॉम दैट, क्योंकि आपको ये देखना है नोइंगली और अननोइंगली, वो इंसान को पता भी नहीं, नहीं होगा या पता होगा या जो भी, नोइंगली अननोइंगली आपको अपने अंदर जो कर रहे हो, अपने हिसाब से जो कर रहे हो, आपके माइंड में एक गोल रहेगा कि मेरे लिए मैं ये चीज खुद के लिए तो करना चाहता हूँ, but once I do this, a person that is regarding with me will be happy. क्यों? क्योंकि उस इंसान ने या तो मुझे गाइड किया था, या मुझे देखा था, मुझे समझा था, मुझे परखा था, मुझे जानता था, समथिंग लाइक दैट। एंड इसमें बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड नहीं होने चाहिए, पहली चीज, द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, क्योंकि फिर लोगों का रिलेशनशिप खराब होता है, ये होता है, वो होता है, उसके ऊपर भी हम लोग बाद में आएँगे, but this is an important thing. चार लोगों का नाम लीजिए, एक लिस्ट में लिखिए, try and make those people proud, because once that happens, those people are gonna be the ones जो इस चीज से एक्चुअली बहुत खुश होंगे, जो आपको लगता है जेन्युइनली हैप्पी होंगे। Have that, make that list. Understand the difference in doing a job and committing to a job. देखो, काम करने के लिए हर कोई करता है और काम की कमिटमेंट एक डिफरेंट चीज होती है। कोई इंसान नाइन टू फाइव जॉब करता है, वो वहाँ पर सिर्फ काम करने के लिए काम कर रहा है या फिर वो, वो चीज अच्छे से कर रहा है, लाइक वो, वो कमिटमेंट के साथ काम कर रहा है। There's a, there's a big difference in just doing and committing to something. You gotta understand that, you gotta learn that. If you're doing something, doesn't mean कि आपको हर बार मजा आएगा। पहला दिन हो सकता है कि अच्छा हो, क्यों? क्योंकि वो आपका पहला दिन था उस काम के लिए। दूसरा दिन हाँ एंथुसियाज्म बचा हुआ है। तीसरा दिन हाँ इट्स गुड। चौथे दिन से काइंड ऑफ डामाडोल होने लग जाएगा because you were just doing the job. But once you are committed to the job, once you are committed to something, अब जैसे रिलेशनशिप में होता है, एक इंसान किसी दूसरे इंसान के लिए कमिटेड होता है, so that person makes the other person as a priority as well. Simple as that. Movies वगैरह में आप लोगों ने देखा ही होगा कि ये सब चीजें रहती हैं। Now if I just talk about this one, so if a person wants to commit to a job, that means you have to give your all in. आपको काम सिर्फ करना इसलिए नहीं है कि आपको बॉस को प्रेजेंट करना है या फिर आपको, uh, you know talking about this as well, आपको नॉन मेडिकल सिर्फ इसलिए नहीं करनी है कि हाँ हो जाएगी वगैरह। If you actually have an interest, then you, you, you gotta generate that slowly and steadily. और वो आपके CAREER चॉइस में हेल्प करता है कि जो आप CAREER चूज कर रहे हो वो आप सिर्फ करने के लिए कर रहे हो या आप एक्चुअली उस पर कमिटेड रहना चाहोगे। बिकॉज अगर आप किसी चीज के साथ कमिटेड होते हो, एक साल, दो साल, दस साल, बीस साल, उसके बाद भी जब आप वो सेम काम कर रहे होगे, आपके पास सेम लेवल का एंथुसियाज्म होगा। चाहे सेम चीजें रिपीट हो चुकी हैं, but you will still be happy कि मेरे साथ ये हो रहा है, मुझे ये आता है, मुझे और अच्छे से आता है। आप लोगों को सिखाना चाहोगे, आप लोगों को बताना चाहोगे, and that kind of creates a big big difference when you are just doing the job and you when you are committing to the job. So it kind of just matters, right? And इन सब में, इस सब में सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है keeping yourself as a priority. बहुत कम लोग रखते हैं खुद को प्रायोरिटी, बहुत कम लोग सोचते हैं इस चीज के बारे में, क्योंकि हमारी लाइफ आजकल हमें जिस तरीके से पाल पोस के बड़ा किया जाता है, हमारी लाइफ सिर्फ हमारी नहीं होती है, हमारी लाइफ बहुत लोगों की होती है। बचपन में दोस्त बनाओ तो अच्छे मैनर सीख करके बनाओ, राइट? अच्छे मैनर्स का क्या मतलब होता है? दोस्तों को गाली नहीं देनी, दोस्तों को खुश रखना, दोस्तों के साथ रहना वगैरह वगैरह, ये सब हो गया। तो आपके लिए आपके दोस्त इंपॉर्टेंट हो जाते हैं बचपन में। खेलने जाना अच्छा लगता है बाहर, obviously as compare to homework करना है, कुछ भी, ये सबके साथ होता है। थोड़े से बड़े हुए, अ, कहीं ना कहीं ऑब्वियसली वो हार्मोनल थिंग आ जाती है, एंड देन अट्रैक्शंस होने लग जाती हैं, वहाँ पर टाइम स्पेंड करना अच्छा लगता है as compare to your own work. और ज्यादा बड़े हुए शादी हो जाती है, it happens right, obviously होगी होगी वो तो, अ, बात है ही है, बट, uh, you once you understand कि हाँ ये सब चीजें लाइफ में चलती है, but you should be your priority just because of one thing. मान लो कि आपके दोस्त हैं, आपके दोस्त आपके साथ रहेंगे नो डाउट, बट आप अगर कुछ बन करके उनको प्रूव करके दिखाते हो, it just means one thing कि वो भी ये चीज बोल सकते हैं कि हाँ ये मेरा दोस्त है। आपका कोई लव्ड वन है, वो आपके साथ रहेगा या नहीं रहेगा, that depends on the life, the flow of life या कैसे सब कुछ जाता है। बट एट द एंड आपने उस इंसान को जो आपके साथ रिलेशनशिप में है, जो आपका दोस्त है, जो कुछ भी, आपने उस इंसान को ज्यादा से ज्यादा कितनी देर के लिए जाना होगा? दो साल, तीन साल, चार साल, आठ साल। बट आप खुद को कितनी देर से जानते हो? बीस साल, मे बी अठारह साल, which makes a bigger difference. क्योंकि आप जब से जन्मे थे आपने सबसे पहले खुद को जानना शुरू किया, अपने घर वालों को जानना शुरू किया। So your first priority, your first commitment should be to yourself, that to keep yourself as a priority. वो आपके CAREER चॉइसेस बनाने में सबसे ज्यादा हेल्प करता है। आपको आपसे बेहतर कोई नहीं जानता, आपकी स्पेशलिटीज क्या हैं, आपकी अच्छाइयाँ क्या हैं, वो आपसे बेटर आपको कोई नहीं जानता। सो कोई और आपको इस चीज में हेल्प कर ही नहीं सकता। That's one of the most important things. आपको पता है आप किसी चीज को कितना टाइम दे सकते हो और किस चीज को आप अच्छे से करना चाहोगे, किस चीज में आप बोर नहीं होगे, किस चीज को आप और you know बढ़िया तरीके से खुद में निखार करके लेकर के आ सकते हो। Only you decide that, no one else does, and that matters a lot. Now finally एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज रहती है, वो है what matters is how you actually see yourself in five years और ten years from now, and ये हमेशा रहेगा। आपका कंपटीशन आज से पांच साल वाले आप होने चाहिए, पांच साल बाद वाले आप। Just because of one thing and that is, आज से पांच साल बाद जो आप कर रहे होगे वो चीज सोच करके आप अगर आज विजन लेके चलोगे तो आप पांच साल तक वहां पहुंचोगे। एंड then अगले पांच साल के लिए आप जो करना चाहोगे उसकी भी विजन आप अगर उन पांच सालों में निकालोगे तो आप वहां तक पहुंचोगे। So your five year goal, your ten year goal should always be expanding, but you should be committed to that. To create a good career, to create a good career choice, commitment is the most, most, most important thing. Otherwise, if a player, if a, if a person, not player, I don't know, मैं अभी PMCO cast करके आया हूँ, so मेरा mind अभी वहीं पर है, but if a person wants to keep himself alive from the inside, having a good career choice is important. अब यहाँ पर इस वीडियो में ये तो नहीं बोल सकता कि आप लोग नॉन मेडिकल लीजिए, आप लोग मेडिकल लीजिए, आप लोग आर्ट्स लीजिए, कॉमर्स लीजिए, वो हर इंसान का अपना पर्सनल होता है। What I can say is for the greater good of the students, and the most important thing for the greater good of students is choose something that creates a difference in your thinking, and कोई एक ऐसा CAREER चूज किया जाना चाहिए, कोई ऐसा CAREER नहीं कि जिसके अंदर आपको लगता है कि हाँ सब कुछ पता है तो आप उसको लाइटली लोगे। कोई ऐसा CAREER जिसके अंदर आपको ये जानना चाहिए कि मुझे पता तो है बट अगर मैं डिग डीप करूं तो मुझे और क्या-क्या मिल सकता है। There's a difference in, in, in these two mindsets as well. मुझे सब आता है, का मतलब ये होता है कि आपको सब कुछ नहीं आता है, और मुझे आता है, बट अगर मैं और थोड़ा यू नो डिगिंग करूँगा तो मुझे और नई नई चीजें मिल सकती हैं। That creates a whole lot of you know environment जिसके अंदर कि आप काम कर सकते हो, आप जान सकते हो, आप देख सकते हो, समझ सकते हो, परख सकते हो। So it's good, have a career like that and trust me it is gonna be a brilliant for you. So let me know कि आपका गोल किस हिसाब का है एंड आप उस गोल के अंदर किस तरीके से घुसना चाहते हैं, रहना चाहते हैं। मेरे को आप लोग जरूर बताना वीडियो के, अ, कमेंट सेक्शन के अंदर। सब्सक्राइब करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ जिनके लिए ये एक्चुअली इंपॉर्टेंट लगे आपको। And trust me if, uh, you find this video useful somehow, like कर सकते हो। This will actually help the channel and help me in the algorithm as well. So I just hope to see you in the next videos. Stay safe, stay indoors, stay awesome and, uh, peace out.